हर्याणा में भड़की हिंसा दिल्ली के करीब पहुची क्या दिल्ली में भी हिंसा भड़कने का है खतरा दिल्ली के समविदन शील इलाकों के क्या हाल हर्याणा के नुह में भड़की हिंसा की लपटें धीरे धीरे बढ़ते हुए दिल्ली से सटे साइबर सिटी गुरुगराम तक पहुँच गई हैं गुरुगराम और बादशाहपुर में उपदर्वियों ने जमकर उत्पात मचाया है और यहां कई दुकाने और शोरूम्स फूख दिये गए हैं हर्याणा में भड़की हिंसा में अब तक पाँच लोग मारी जा चुके हैं जबकि कई लोग खायल हुए हैं इस हिंसा की वजह से लोग सहमे हुए हैं और घरों से कम ही बाहर निकल रहे हैं हर्याणा के आठ जिलों में धारा 144 लगा दी गई है हिंसा की आज दिल्ली से 60 इलागों तक पहुँच गई है ऐसे में सवाल उठने लगे हैं क्या दिल्ली में भी हिंसा भड़क सकती है क्योंकि दिल्ली में भी कई इलाके समवेदन शील हैं जहां साल 2020 में भारी हिंसा है ऐसे किसी संभावना या संभावित खत्रे को देखते हुए दिल्ली पुलिस अलर्ट मोड पर है दिल्ली के पड़ोसी राजी हर्याणा में हिंसा की घटनाओं को देखते हुए सुरक्षा तैयारियों पर दिल्ली पुलिस की प्यारों सुमन नलवा ने कहा कि दिल्ली में शांती और सदभाव को डुकसान पहुंचाने के किसी भी प्रयास से सकती से निप्टा जाएगा. हिंसा के सभावित खत्रे को देखते हुए दिल्ली के समवेदनशील इलाकों में भी पुलिस की और से बड़े इंतिजाम किये गए हैं। पुलिस का पहरा बढ़ा दिया गया है और चप्पे चप्पे पर पुलिस की निगरानी हो रही है। जाएगा. you know expression of anybody's intention to be violent that they should share it with us we have our erss number 112 so they can reach out to us and inform us so that a preventive action can be taken and if anybody is trying to disturb the peace they are handled strictly and we are keeping a watchful eye on all areas all our officers are on the ground so we are going to ensure that nobody is able to disturb the communal peace that exists in Delhi and any such attempt by anybody will be tackled very seriously